नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल Golus Recipes में। आज हम बनाने वाले हैं चिकन मसाला, वो भी पंजाबी के तरीके से, जो ढाबे में मिलता है ना पंजाबी स्टाइल में, वही हम बनाने वाले हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स 98 सब्सक्राइबर हो चुके हैं, 100 सब्सक्राइबर करने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चिकन मसाला वो भी पंजाबी स्टाइल में बनाने के लिए इधर हमने लगभग एक किलो चिकन ले लिया है। इसे हमने अच्छी तरह से धो लिया है और इसे एक बाउल में निकाल के रख लिया है। इधर हमने प्याज ले लिया है, लगभग आठ बड़े साइज़ की प्याज को हमने रफली चॉप नहीं किया है, बड़े टुकड़ों में चॉप किया है। इधर हमने प्याज, लहसुन और अदरक का पेस्ट बना लिया है। कढ़ाई को हमने गर्म होने के लिए चढ़ा लिया है। हमारी कढ़ाई जो है वो गर्म हो रही है धीरे धीरे। अब हम इसमें ऑयल ऐड कर देंगे और ऑयल को भी अच्छी तरह से हम गर्म होने देंगे। अब हम इधर खड़े मसाले लिए हैं। इधर हमने लौंग लिया है, काली मरीच, जीरा, बड़ी इलायची, तेज़पात और दालचीनी हमने इधर ले लिया है। अब हम सारे खड़े मसाले को इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। फ्रेंड्स, चिकन मसाला वो भी पंजाबी स्टाइल में बनाने के लिए हमें खड़े मसाले का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हमारे मसाले अच्छी तरह से भुन गए हैं। अब हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। इधर हमने आठ बड़े साइज़ के प्याज लिए थे, उसे हमने बड़े टुकड़ों में ही कट किया है और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसे हम गोल्डन ब्राउन नहीं करेंगे, ये जब पिंक कलर का आ जाएगा, इसमें कलर हमारा जो प्याज है वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, तब हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे। अब हम इसे लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। फ्रेंड्स, चिकन में प्याज का भुनना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा आता है। ये अच्छी तरह से भुन गया है, हम इसे एक बार चला लेंगे। फ्रेंड्स, हम चलाएंगे इसलिए क्योंकि हमारा प्याज जो है वो जल ना पाए। ये देखिए, इसका जो हल्का हल्का पिंक कलर है वो आने लगा है, यानी ट्रांसफ़र होने लगा है। अब हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे क्योंकि हमारे प्याज जो है वो पक गए फिफ्टी परसेंट तक। अब हम इसमें एक के जी जो हमने चिकन ले लिया था वो ऐड कर देंगे। चिकन के पीसेस मैंने मीडियम साइज़ में कटवाए हैं, आप चाहे तो छोटे या बड़े में कटवा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसे हमने हल्दी और नमक डालकर इसे अच्छी तरह से धो लिया है, इसलिए थोड़ी थोड़ी जगह येलो कलर दिख रहा है, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। फ्रेंड, जब भी आप चिकन लाए तो इसी तरह इसे धोए नमक और हल्दी डालकर। सभी को पता है कि हमारे जो कोरोना टाइम पे है वो कोरोना के वजह से हम लोग को ऐसा करना पड़ रहा है। अब हम इसे कवर करके लगभग दो से तीन मिनट तक भून लेंगे।
गैस का फ्लेम हमने मीडियम से लो रखा है। ये देखिए हमारा जो चिकन है वो धीरे धीरे भुन रहा है, पानी छोड़ना शुरू कर चुका है हमारा चिकन। अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज, लहसुन और अदरक का पेस्ट। आप इसके साथ ग्रीन चिली भी ऐड कर सकते हो ज़्यादा तीखा करने के लिए, और ऑयल की मात्रा भी यूज़ कर सकते हो ज़्यादा। इधर हमने एक बड़ी चम्मच से लगभग तीन टेबल स्पून रेड चिली पाउडर डाला है इसमें। कश्मीरी रेड चिली पाउडर है ये। आप चाहे तो नॉर्मल रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हो। इधर हमने टर्मरिक पाउडर ले लिया है एक बड़ी चम्मच, वन यानी कि वन टेबल स्पून हम ऐड कर देंगे इसमें। इधर हमने एक बड़ी चम्मच से धनिया पाउडर ऐड किया है। धनिया पाउडर को भी हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, इससे भी हमने एक बड़ी चम्मच ले लिया है, ऐड कर देंगे। अब अपने स्वाद अनुसार नमक इसमें ऐड करिएगा। मैंने एक बड़े चम्मच से नमक ऐड किया है। अब अपने स्वाद के अकॉर्डिंग नमक ऐड कीजिएगा इसमें। सॉल्ट हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमने गैस का फ्लेम अभी भी मीडियम से लो के बीच में रखा है, जिससे जो हमारा चिकन है वो जले ना। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हो हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर रहे हैं। इसमें ज़रा मेहनत का काम है, लेकिन ये बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। पंजाबी की तरह से चिकन बनाना बहुत इजी भी है और बहुत सिंपल तरीके से भी बन जाता है। आप चाहे तो इसमें टमाटो इस टाइम पे ऐड कर सकते हो। मैंने टमाटो ऐड नहीं किया है क्योंकि पंजाबी लोग टमाटो खाना ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं। ये देखिए इसका जो पानी है वो मतलब पूरा पानी निकल गया है। चिकन जो है हमारा पानी छोड़ना शुरू कर चुका है। आपको जैसा लग रहा होगा इसमें ग्रेवी डा, पानी डाल दिया है हमने, लेकिन हमने इधर ग्रेवी में पानी नहीं डाला है। अब हम इसे कवर कर देंगे और लगभग पाँच से छः मिनट तक और पका लेंगे। पाँच से छः मिनट हो चुका है। जैसा कि आप देख सकते हो ये तेल छोड़ना शुरू कर चुका है, यानी ये बहुत अच्छी तरह से कुक हो गया है। अब हम इसे फिर से 10 से 15 मिनट तक कवर कर देंगे। 10 से 15 मिनट हो चुका है। ये देखिए हमारा जो चिकन मसाला वो भी पंजाबी तरीके से बनकर एकदम अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। अब हम जो है गैस का फ्लेम जो है वो बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक इसकी सर्विंग कर लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। और कैसा कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आज का हमारा ये चिकन मसाला वो भी पंजाबी स्टाइल में। प्लीज़ वीडियो में बताइएगा कमेंट में।